और चलिए हमारे सायोगी अमित शुक्ला हमारे साथ फेल्ट से जुड़े हुए लगातार रेपोर्टिंग कर रहे हैं ओवर टू यू अमित लेकिन इस वक्त आप देखे में गेट पर मीडिया का जमाड़ा और इसी गेट से राहूल गांधी को बाहर निकलना है किसी वक्त आपको सोनिया गांधी नजर आ रही हुए सोनिया इस वक्त गेट के उस तरफ मौझूद है जो कि यहां से सांसद रही है स्वरक्षा यहां पर बहुत कड़ी है और किसी वक्त आप देखिए इस गेट से वो बाहर निकल सकते हैं फिलाल गेट के उस तरफ इस वक्त कॉंग्रेस पार्टी की सभी बड़ी चेहरे मौझूद हैं जिसमें मलिकार जुन खडगे सोनिया गांधी राहूल गांधी प्रियंका गांधी रोबर्ट वाडरा तिलंगाना के सीम इसके लाबा बाकी नेता भी केसी वेड़ो गुपाल भी मौझूद है अब किसी भी वक्त वो बाहर निकल सकते हैं और राइबरेली जो कि सोनिया गांधी की परंपरगत सीट है उस सीट से राहूल के चुनाव लड़ने के मायने क्या है कॉंग्रेस पार्टी संदेश क्या देना चाहती है और जिस से रन्नीत का जिक्र कॉंग्रेस पार्टी बार बार कर रही है क्या है वो रन्नीत बिल्कुल क्या माइने हैं इसके इसी को लेकर चर्चा हम करेंगे कि राहुल गांधी को अमेठी चोड़ कर क्यों राइबरेली आना पड़ा इसी को लेकर चर्चा करेंगे तमाम खास महमान हमारे सा जुड़ गए हैं अवनीश त्यागी जी हमारे सा जुड़ गए हैं प्रवक्ता भारती जुड़ गए हैं प्रवक्ता समाजवादी पार्टी सुधा मिश्रा प्रवक्ता कॉंग्रेस हमारे सा जुड़े हैं और प्रभात त्रिपार्थी हमारे साथ वरिष्ट पत्रकार मौजूद रहेंगे और वार लॉंच किया है और उसमें भी फेल हो जाएंगे मैं जो आपका प्रश्ण है और जो अमिर शाह जी हमारे बड़े पद पेसंबधानिक पद पे बैठे हैं और उन्हें यहीं नहीं पता कि राहुल गांदी जी जन्ता के द्वारा चुने हुए सांसद है जब से मोदी जी की राजनेतिक पाई शुरू हुई है वो बिधायक थे और हमाई राहुल जी सांसद और जिसको यहीं नपता हो कि लोकतंत्र में जन्ता के द्वारा चुनाया गया जो बेक्ती है आप उसके बारे में जिस तरह की बयान बाजी कर रहे है यह दिखाता है कि आप कतई भी लोकतंत्र का सम्मां नहीं करते हैं जो सांसद है उसे लॉउंच नहीं करते है जन्ता चुनती है लेकिन फिर भी आप लोग ऐसे बोलने गये बयानों पे कोई बात नहीं करेंगे आप प्रश्न हमसे करेंगे, यह लॉंचिंग यान क्या सांसत बनने के लिए कुछ यान की लॉंचिंग की जाती है, जनता चुनती है, तो इस तरह के अनलग दियान देने की बाज़ा लोग पूछा था, अरे भाई चुनाओ लड़ने का हमें सम्मिधान अधिकार देता है, अमेठी से हो, राय बरेली से हो, हमने पहले कहा था, हमने होमवर्क दे रखा है भाज़पाईयों को, और यह होमवर्क में फेल हो गए, अपना होमवर्क भी नहीं कर पाए, कि हम क्या करना चाहते हैं, हमारे अधरणी राई गांदी जी, कहां से चुनाओ लड़ेंगे, इस होम वर्त में भाजबा के लोग टोटली फेल्ड हो गए क्योंकि इनको इन्होंने अच्छा किया क्योंकि अपना प्रत्याशी तो कर्शाम को गोशित किया और प्रस्थ न हमसे करते रहे और अगर उसी प्रत्याशी को फिर स्टिकर देना था तो किस इसका वेट था भाई हम अ सब्सक्राइब करेंगे इस पर बड़े प्रश्न हो रहे हैं क्यों प्रश्न अगर करना है तो बराबर ही करिए ना लेकिन आपको लगता है कि उस तरह का परफॉर्मेस यहां पर राहूल गांधी कर रह पाएगा क्योंकि पुश्टेनी सीट रही है यह कॉंग्रिस की कह सकत या फिर नहरू और गांधी परिवार की तो लगता है आपको कि उस लेवल का परफॉर्मेस हो पाएगा देखे जहां तक परफॉर्मेस क्या बात कर रही हैं इतने डरे हुए हैं सत्ता धारी लोग हम लोग तो बिपक्ष में बैटे वे लोग हैं जिनको जनादेश नहीं मि रहा था नॉमिनेशन के बाद उनकी पहली प्रतिक्रिया लेने की कोशिश की जा रही थी लेकिन हमेशा की तरह राहूल गांधी एक बार फिर से यहां से चुप होकर आगे के लिए जा चुके हैं अब देखना होगा क्या आगे कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से कोई देट यही है कि राहूल गांधी नॉमिनेशन कर चुके हैं यहां से जा चुके हैं मुकाबला दिनेश प्रताप सिंग से होगा लेकिन अमेठी छोड़ने का कारण क्या रहा क्या यह कॉंग्रेस पार्टी की रणनीत का हिस्सा है या फिर जो बीजेपी की तरफ से का जा रह है कि हार का डर था इस वज़े से राहूल अमेठी से रावरिली चले गए इस पर सवाल किया गया लेकिन राहूल गांधी ने चुपे साथ ली कैमिरमन विपिन के साथ तो यह हमारे सायोगी लगातार ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रहे हैं और जैसा कि सुधा जी आपने शक्ति प्रदर्शन के साथ आगे बढ़ता है चलिए मैं लोटूंगी सुधा जी आपके पास लेकिन एक जवाब अवनीश त्यागी जी से ले लेते हैं अवनीश त्यागी जी के पास हम जाएंगे लेकिन फराज किदवई जी से पहले सवाल ले लेते हैं समाजवादी पा पर सवाल उठ रहे हैं तो समाजवादी पाटी के कारेकरता हंगावा करने पहुंच गए शीनम जी देखिए अभी जिस हंगामे की आप बात कर रही है वो तो मुझे नहीं पता लेकिन मेरेट में आरेल्डी के कारेकरताओं ने भारतिये जनता पार्टी के कारेकरताओं को जमकर पीटा है यह आप अपनी रिसर्च टीम से पता करवा लिजेगा और जिस तरह से भारतिय जनता पार्टी और उनके जो अलाई है आज की तारीक में इतना ज़्यादा परिशान हो गए है शीनम जी इनका इंटरनल सर्वे है भारतिय जनता पार्टी का आप तो इतने बड इतने जादा परिशान हो चुके हैं अभी होम मिनेस्टर साफ बोल ले असी एसी सीट है मुझे तो लगता है उत्तरप्रदेश में सबसे जादा विपक्ष की अगर सबसे कोई सबसे जादा कोई सुरक्षित सीट है तो अजैराय जी की सीट है अजैराय जी जो हमारा टॉपिक है वो जो आपने अभी भी का हूँ मिनिस्टर साब कह रहे थे वो तो ये भी कह रहे थे कि राहूल गांदी को हार का डर है इसलिए भाग गए और सोनिया गांदी लॉंचिंग कर जुद मैंने जिकर किया कि इस बार भी लॉंचिंग फेल हो जाएगी वो भी उन्होंने का है आज का ये जो टॉपिक है अमेटी और राइबरेली को लेकर खास्तौर पर तो क्यों ये सीट बदलनी पड़ी इंडी गडबंधन के उमीदवार राहूल गांदी को मैं आता हूँ शीनम जी देखिए हर एक पार्टी के अपनी स्ट्रेटिजी होती है अभी सुदा बहन ने एक बात बोली उसमें मैं एक चीज़ और एड़ कर देता हूँ कि प्रधान मंत्री जी ने दो हजार चौदा में वलोधरा के साथ साथ बनारा से इलेक्शन क्यों होती है अब मैं उल्टा सवाल कर दूं भारतिय जंता पाटी से क्या आपने खाजियाबाद से जनरल वी के सिंग का टिकट क्यों काटा तो क्या यह सेफ सीट है सुरक्षित सीट है लंबे वक्त से हापर कह सकते हैं हम नेहरू गांदी परिवार का कबजा राए इसलिए एक स तांत्रिक व्यवस्ता में चुनाव हो रहा है सारी सीटें सेफ हैं उत्तर परदेश में आजकल असी की असी सीटें इंडिया गटबंधन के लिए सेफ हैं भारतिय जंता पार्टी अभी हो मिनिस्टर साब क्या करें ती गयरंटी किसानों की बर्बादी की गयरंटी बढ़त सा जुड़े हुए हैं अमित फिल्ट से लगातार अमित सवाल लेना चाहते हैं बोली अमित कि बिल्कुल मेरा सवाल सुधा से है श्रीनम की सुबा से आज मेडिया का जमावड़ा यहां पर था सभी राहुल गांधी का एक रियक्शन चाहते थे कि अमेठी छोड़कर आने क को हैंड़ोवर कर रही तो आगे का रोड मैप आपका क्या है लेकिन मीडिया के हजार सवालों पर राहुल गांधी की एक चुपी थी बगैर कुछ बोले वो गाड़ी में सवार हो गए यहां से चले गए परिवार की किसी भी शक्स की तरफ से कोई रियक्शन नहीं आया सवालों का जवाब देना है और सवाल आपके कैसे हो रहे हैं सवाल जो उठ रहे हैं कि अमेठी छोड़के यहां भाग गए इसका क्या उत्तर होगा अनरगल सवालों का कोई जबाब नहीं होता है क्यों छोड़ा संबेधानिक अधार चाहे श्रीनम जी हो चाहें अमीद जी जी आप राइबरली में आए हैं आपका पहला रियक्शन नॉमिनेशन के बाद आपकी पहली प्रतक्रिया इस पर भी चुपी साथ गए इस सवाल में तो कोई दिक्कत कोई परशानी नहीं है जब सव सवाल आपके होने पे हो और आप कहां से लड़ रहे हैं और क्यों लड़ रहे हैं तो कुछ भी कहेंगे लेकिन उसका बेश बना के आप प्रश्ण नहीं पूछ सकते हैं आप प्रश्ण पूछे कि जन्ता के लिए क्या आवश्यक है क्या हम करने वाले हैं क्या करेंगे क्या रोड मैफ है इस पर सवाल का उतर आएगा और कोई भी जवाब नहीं दिया और देखिए चुनाव चुप की तरफ से पूछा जा रहा है लेकिन आपका राइवरली को लेकर क्या रोड मैफ है राइवरली की जन्ता को लेकर आप क्या सोचते हैं या पूरा परिवार आज साथ में मौजूद था नॉमिनेशन की बाद कम सकम पहली प्रतक्रिया तो बनती थी वो भी उन्होंने नहीं की दिया यहां से चले गए ठीक है लेकिन पीम की तरफ से क्या टैक किया गया है वो पहले सुन लेते हैं राहूल के राइवरली के रण में उतरने पर पीम ने क्या खा है वो सुनिए पहले ही बता दिया था कि साजादे वाइनाड में हारने वाले हैं और हार के डर से जैसे ही वाइनाड में मतदान समाप्त होगा वो दीसरी स्वीट खोजने लग जाएंगे और अब दूसरी स्वीट पर भी उनके सारे चेले चपाटे कह रहे थे हमेठी आएंगे हमेठी आएंगे लेकिन हमेठी से भी इतना डर गए इतने डर गए वहाँ से भाग कर अब राइबरली में खोज रहें रास्ता ये लोग गुम गुम कर सबको कहते हैं डरो मात मैं भी आज उन्हें कहता हूँ और बड़े जी भरके कहता हूँ अरे डरो मात भागो मात मोदी जी ने तो एक ही बार ट्राइ किया और चंद्रयान लॉंच हो गया ए राहूल बाबा नाम के यान को सोनिया जी बीस बार लॉंच कर चुकी है मगर लॉंचिंग इनकी सफल नहीं हुई और आज इकीश भी बार फिर से अमेठी से भग कर राइबरेली में पrचा डाला अरे राहूल बाबा मैं यहां से राइबरेली का परिणाम बता देताऊं भारतिय जनता पार्टी के प्रत्यासि दिनेश प्रताफ सिंह के सामने अप राइबरेली से प्रचंद बहुमत से ह तो सुना अपने अमिच्छा को, राइबरेली से जहां आज राहुल गांधी ने नमांकन भरा, तो वहीं बीजेपी के प्रत्याशी दिनेश प्रताप सिंग ने भी अपना नमांकन दाखिल किया, दिनेश प्रताप सिंग के नमांकन में डिप्टी सीम रजेश पाठक भी कोनों ने आज अपना नमांकन भराए, आज आखिरी दिन था नमांकन भरने का और नॉमिनेशन प्रताप सिंग में भी नमांकन भराए